वाहे गुरी जीदा खाल्चा की भपे जय श्री राम भारत माता की भारत माता की सबसे पहले तो मैं आप सब की छबा मांगता हूँ क्यों कि मुझे आने में थोड़ा विलंब हो गया और मुझे बताया गया कि आप काफी समय से बैठे हैं इंतिजार कर रहे हैं मैं गुर्दास्पूर की इस पावन धर्ती को प्रणाम करता हूँ ये डेरा बाबा नानक जैसे पवित्र स्थान से सुशोबीत है इसमें हमारे गुरुओं के आशिरवाज जुड़े हैं मैं देख रहा हूं आपका ये उत्सा ये प्यार गुरुदास्पूर और बीजेपी का ये रिस्ता कुछ खास है मैंने पंजाब में काम किया है बहुत पुराने साथियों के साथ काम करने का आउसर मिला है हमारे कंसराज जी हो मदन गुपता जी हो एते अन्यक नाम है जिस्ट के साथ लंबे अर्से तक मुझे यहां कायर करने का आउसर मिला और यहां चार बार सांसद रहे मेरे बहुत ये अच्छे मित्र बिनो खन्ना हम कंदे से कंदा मिला के काम करते थे लंबे अर्से तक साथ में काम किया और मैंने देखा था कि वैसे तो यह सेलिप्रिटी दुनिया अलग होती है लेकिन वो जमीन से जुड़े हुए थे उनको यहां के विकास कारियों के सबंद में बारी क्यों से और चीजों का पता रहता था और मंत्री के रुप में भी अटल जी की सरकार में उनके योगदान की चर्चा आज भी विरोकरसी में होती है उन्होंने अनेट पूलों का निर्मान करवाया अनेट करास्तों का जिमाया ने विकास के कामों में और गुर्दासपूर के लोग तो आज भी उनके कामों की सराना करते हैं गुर्दासपूर का तेज विकास हो पंजाब का तेज विकास हो और देश का तेज विकास हो मैं आपकी उमीदों पर खड़ा उत्रूं इसलिए मैं आपसे आशिरवाद मांगने आया हूँ कि साथ्यों कि 2024 का चुनाव यह देश को नेत्रुत्व देने का चुनाव है आज एक और बीजेपी और एंडिये है विक्सित भारत का स्पस्ट भीजन है राष्ट्र प्रफम का संकल्प है दस साल का ट्रेक रकॉर्ड है ब्रस्टा चार पर कड़ा प्रहार है और दूसरी वार इंडि गड़ मंदन है गोर सांप्रदाई गोर जातिवादी गोर परिवारवादी यह कॉंग्रेस जाडू वाले यह इंडि गड़ मंदन के लोग कि देश की जनता को पता नहीं क्या समझते हैं क्या देश की जनता समझता रहा है समको लगता नहीं क्या आए दिन जनता को मुर्ग बनाने के लिए भाती भाती के खेल खेल रहें अब आप देखिए यह लोग दिल्ली में दोस्त होने का दिखावा करते हैं ब्रस्टाचारियों को बचा रहे हैं और यहां पंजाम में एक दूसरे को गाली दे रहे हैं जनता भी जान गई है इन दोनों दुकानों का शतर एक ही है इसलिए इन्डी गड़बंदन को हराने के लिए आपको सिर्फ भाजपा को ही कमल के निशान पर ही बटन दबा करके आपके सपनों को पूरा करना है और आपको भी पता है केंद्रे में सरकार मुझे बताईए किसकी सरकार बनेगी भाई आप बताईए किसकी बनेगी आप यहां गुर्दासपूर में अपधान कोड में कहीं पर भी रेल के डिपे में सो लोगों को पूछिए कि बताईए सरकार किसकी बनेगी नब्य लोग कहेंगे कि मोधी की सरकार बनना पक्का है अब जब इतना साफ साफ है तो कोई अपना वोट बरबाद करेगा क्या कोई अपना वोट फालतों में ऐसे खर्च कर देगा क्या और इसलिए इस बार कोई दुविदा का माहोली नहीं है इस बार सबसे ज़्यादा गाव इसी इंडी गडवन्दन ने दिये आज़ादे के बाद विभाजन का गाव स्वार्थ के चलते अस्थीरता का गाव पंजाब में अशांती का लंबा दौर पंजाब के भाईचारे पर हमला हमारी आस्था पर चोट कॉंग्रेस ने पंजाब में क्या कुछ नहीं किया यहां इनों ने अलगाव वाद को हवा दिये फिर दिल्ली में सीखों का मरसमार करवाया कॉंग्रेस जब तक केंद्र सरकार में रही दंगाईयों को बचाती रही यह मोदी है जिसने सीख दंगों की फाईले खुलवाई यह मोदी है जिसने आरोपियों को सजा दिलवाई आज भी कॉंग्रेस को जाडू वाली पार्टी को इस बात की तकलीप है इसलिए लोग मोदी को दिन रात गालियां देते भिरते हैं साथियों जब देश हित की बात आती है तो कॉंग्रेस पार्टी आपको सबसे पीछे खड़ी नजर आएगी अब याद करिये कॉंग्रेस जब पंजाब में सब्ता में थी तो ओर्डर कहां से आते थे कॉंग्रेस चाहती थी कि रिमोट कंट्रोल से पंजाब की सरकार चलाएं लेकिन कैप्टर हम लिजनर जीजी ने इस दिल्ली के साजादे का ओर्डर मानने जम इंकार कर दिया वो सेना के देशबक्त जाबाज थे उन्होंने सिमावरती राज होने के कारण राष्टे सुरक्षा को प्रात्विक्ता दी उन्होंने दिल्ली के देश विरोधी ओर्डर लेने बंद किये परणाम क्या हुआ कॉंग्रेस के साही परिवार और सहजादे ने उनको मुख्यमंत्री पर से हटा दिया पंजाब का यह अप्मान क्या कोई कभी भूल सकता है बाईयों बैनों दुर्बागे से आज भी पंजाब को रिमोर्ट से चलाने की कोशिश हो रही है दिल्ली के दरबारी पंजाब चला रहे हैं पंजाब के सियेम वो अपने आप से एक फैसला नहीं ले सकते इनके मालिक जेल गये पंजाब के सरकार ठपढ़ने लगी यहाँ के मुख्यमंत्री सरकार चलाने के लिए पंजाब की सरकार चलाने के लिए नए ओरर लेने के लिए उनको तिहार जेल जाना पड़ा मालिक के सामने जाकर जोंको अपना रिपोर्ट कार देना पड़ा उनसे आदेश लेना पड़ा आपको पता है एक जुन के बाद कट्र ब्रस्टाचारी फिर जेल जाएंगे क्या फिर पंजाब की सरकार जेल से चलेगी क्या आपको ऐसी सरकार मंजूर है क्या ऐसी पद्दती मंजूर है क्या यह पंजाब का अप्मान है नहीं है यह भीर भूमी का अप्मान है नहीं है यह गुरुवां की भूमी का अप्मान है नहीं है क्या यह पंजाब के भविश को दाओं पर लगाने की बास है या नहीं है आज पंजाब जिस थीती में है उससे बहार निकान लिए के लिए मैं पंजाब वासियों से प्रार्खना करने आया हूँ और मैं आज आपको आगरे करके आपसे कुछ मांगने आया हूँ पंजाब के उजवल भविष्टे लिए देश के उजवल भविष्टे लिए इस बार पंजाब ज्यादा साहे ज्यादा बीजेपी के सांसद चुन करके भेजे आप बोर देकर अपना काम किजिए पांच साल आपके सपनों के लिए मैं जीओंगा आपके सपने ही मेरे संकल्प होंगे मेरा पल पल आपके लिए मेरा पल पल देश के लिए और मैं आपको बादा करता हूँ साथियों ये इंडी गडबंदन वाले देश की सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खत्रा है आप देखिए कॉंग्रेस का एजेंडा क्या है ये कश्मीर में फिर से 370 लागू करने की बात कर रहे हैं इन्हें फिर से कश्मीर में आतंगवाद चाहिए इन्हें फिर से कश्मीर को अलगावादियों को सौपना है ये फिर से पाकिस्तान तो दोस्ति के पैगाम बेजेंगे उन्हें गुलाब के फूल बेजेंगे और पाकिस्तान बम दमागे करता रहेगा देश पर आतंगवी हमले होते रहेंगे कॉंग्रेस कहीजिए कुछ भी हो बात्ची तो करनी ही होगी इसके लिए कॉंग्रेस ने अभी से माहोल बनाना शुरू कर दिया है कैसे कैसे बयान कि अभी से देने लगे हैं इनके नेता कह रहे हैं पाकिस्तान के पास एटम बम है अब यह सुनकर के आपको हसी आती एक नहीं आती है आती एक नहीं आती है आपको किसी को भी पाकिस्तान के पास एटम बम है यह सुनकर के डर लगता है क्या किसी को डर लगता है क्या किसी हिंदुस्तानी को डर लगता है क्या यह कॉंग्रेस वाले कांप रहे बलो कि ऐसे लोग देश चला सकते हैं क्या ऐसे लोग देश को सुरुख्षा दे सकते हैं कि इनके लोग कहते हैं पाकिस्तान से दर करके रहना होगा ये इंडी गडवन्दन वाले पाकिस्तान की भाशा बोल रहे हैं लेकिन ये भूल रहे हैं ये नया भारत है ये घर में घुश कर मारता है कि मेरा सोबागे रहा है पंजाब की धरती पर लंबे समय तब काम कर रहे हैं और गुरुवां की धरती ने मुझे सिकाया है सौगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश मिटने नहीं दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा मैं देश नहीं दूँगा साथियों कॉंग्रेश की समस्या यह है कि उसकी भारत में कोई आस्ता ही नहीं है यह सहजादे विदेशों में जाकर देश को बदनाम करते हैं वो कहते हैं भारत को रास्ती ही नहीं है इसलिए रास्त की पहचान को बदलना चाहते हैं सहजादे के उस्ताद ने कहा है कि राम मंदिर के निर्मान से हिंदुस्तान में राम नौनी मनाने से भारत की पहचान को खत्रा है कॉंग्रेस कौन से देश को मानती है जिसे भगवान राम से खत्रा है अयोध्या में 500 साल बार भगव्य राम मंदिर बना पूरे देश ने हर्थ बनाया लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने उसका बैसकार किया और मजा देखिए ये राम मंदिर के लड़ाई आयोध्या में भगवान राम का मंदिर बनना चाहिए इसकी लड़ाई लड़ने वाला पहला बैक्ति हमारा देश का सिख्थ था जिसने सब से पहले लड़ाई लड़ी थी राम मंदिर के लिए लड़ाई लड़ी थी और उनके जो वहूं सकते इस बार जब राम मंदिर का कारकम था उसमें वह मुझूद थे यह सीखों का योगदान है हमारे देश में इंडी गर्बंदन के नेशा राम मंदिर को अपवित्र और बेकार बता रहे हैं आप मुझे बताईए ऐसे लोग पंजाब की पहचान पर हमला करेंगे की नहीं करेंगे इसका जवाम हमें इस तुनाओं में कमल पे बटन दबा करके देना है साथियों कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी पंजाब के भविश्य को दाओं पर लगा रही है ड्रग्स हमारे युवाओं का भविश्य निगल रहा है अपराजियों को राज्य सरकार से सवरक्षन बिला है आज पंजाब में विकास ठप है किसान परेशान है और ये इंडी गड़बंदन वाले अपनी जिम्मेदारी से पल्ला जाड रहे हैं भाई और बहनों पंजाब का विकास ये मोदी की प्राथिक्ता है बीजेपी सरकार यहां बिल्ली कट्रा हाइवे बनवा रही है बीजेपी यहां अम्रुसर पठान कोड हाइवे जैसे इंफ्रासेक्टर बना रही है बीजेपी यहां रेलवे सुविदाओं का विकास कर रही है हमारी कोशिद है पंजाब में नए अवसर पैदा हो किसानों का भला हो बीते दस वर्सों में हमने पूरे पंजाब में धान और गेहूं की रिकॉर्ड खरिदी किये है जिस भाव पर कॉंग्रेस सरकार में फसल खरिदी जाती थी आप उस एमस्पी को धाई गुना तक बढ़ा दिया गया है किसानों को बीज खाद और अन्य जरुतों के लिए पी एम किसान सम्मान निदी मिल रही है पंजाब के हर किसान को इस नीदी के तीस हजार उपिय से जादा बैंक में उनके खाते में ट्रांस्पर किये गए है यहाँ पंजाब में मोटे अनाज स्री अन्य की पैदावर भी बहुत है आज मोधी स्री अन्य के लिए बहुत बढ़ा अभ्यान चला रहे हैं उसका प्रत्यार कर रहे हैं मोधी का लक्ष है भारत का स्री अन्य दुनिया के कौने कौने में पहुँचे इससे पंजाब के किसानों को भी बहुत लाब होगा हमारी कोशीज लीची उत्पादक किसानों को फूर्ड प्रोसेसिंग इंडस्टी ते फायदा पहुचा लेकी भी है अगले पांच साल में हम इन सभी प्रयासों को आगे बढ़ाएंगे बाई और बेनों ये महराजा रंजीर सिंग जी की धर्टी है और जब मैं महराजा रंजीर सिंग जी का पुन्य स्मरन करता हूँ तो काशी के साउसत के नाते हर बार मेरा सर जुक करके उनको नमन करता है आप जो काशी जाते हैं ना काशी विश्वनात मादेव के दर्थन के लिए वो स्वन जडित है वो सोना महराणा रंजीर सिंग जड़ा हुआ है काशी के विश्वनात मादेव में स्वन जो जड़ा हुआ है वो हमारे महराणा रंजीर सिंग जड़ा है और इसलिए काशी के सांसत के नाते में हर बार सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ यहां की मिट्टी में हमारे गुरुआं का प्रताप और बनिदान शामील है हमें विश्वित पंजाब विश्वित भारत के मंत्र को साकार करना है इसके लिए मुझे आपसे आशिरवाद चाहिए मोदी आपसे यह अनुरोग करने आया है एक जुन को गुर्दाशपूर से दिनेश सीव बब्बू जी होश्यारपूर से अनिता जी अमरित सर्थ से तरंजित से जी संदू जी इन सब को कमल का बटन दबाकर भारी मोहमत सी यह बिजयी बनाईए और यह हमारी अमरित सर्थ के उम्मीद वारे ने तरंजित जी पिछले दस साल में हम दोनों साथ में काम कर रहे हैं सरकार के बड़े अपसर रहे हैं अमरिका में भारत की साथ बढ़ाने में उन्हेंने बहुत बड़ी भूमिक आजा किये और सबसे बड़ी बात है वो उस परंपरा के संतान है जिनोंने सीखी के लिए जीवन बलिदान दिये थे उनके संतान है ऐसा परिवार के व्यक्ति आज भारती जंता पार्टी का कमल का निशान लेकर के आपके पास आए मैं आप सबसे आगरे करता हूँ कि आप पूरी शक्ति से भारी मात्रा में हर घर से मतदान करने के लिए निकले कमल पे बटन दबाएं और हमारे इन सभी साथ्यों को विजई बना करके दिल्ली भेजिए और जब आप कमल पे बटन दबाएंगे ना वो वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएंगा और इसलिए मेरा अगर है कि आप घर घर जाएए जादा से जादा एक जुनब दूर नहीं है हमने पूरी ताकट लगानी है और हर परिवार को ये भी कहना कि अपने मोदी जी गुर्दासपुर आये थे और मोदी जी ने परिवार के हर किसी को नबश्कार कहा है तो मेरा नमस्कार पहुंचा होगे बोले सोन यहार बहुत बहुत धन्यवार